नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का सवागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेड़ पर दोस्तों आज का हमारा टोपिक होने वाला है रिसर्च एक्टिटूड research aptitude में हम ये जानेंगे कि research क्या होता है इसका meaning क्या होता है type of research क्या होते है तो इन सभी के बारे में हम जानेंगे और जैसे कि कल एक video देखी थी हमने उसमें देखा था कि type of research में इसे काफी question आ रहे थे बार वार repeat हो रहे थे action research देखी हमने fundamental research देखी export factor research देखी तो उन सभी के बारे में आज हम जानेंगे तो इस video का पूरा देखना और ध्यान से देखना ताकि आप अच्छे से समझ सकें दोस्तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सोद का meaning क्या है सोद का अर्थ क्या है यानि कि सोद के बारे में हमें basic चीज पता होना चाहिए क्योंकि तभी हम आगे research कर शकते हैं तो दोस्तो सोद के अंदर जो एक सबसे पहली चीज आती है वो होते हैं हमारी समस्या यानि कि problem identify करना हमारे लिए बहुत जरूरी है क्योंकि अगर हमारे पास हम ऐसी problem लेते हैं solution already है तो हम research नहीं कर सकते तो इसलिए हमारी जो problem वो बिलकुल नहीं होनी चाहिए नहीं का मतलब यह दोस्तों कि उसका समाधान अभी तक नहीं खोजा गया हुआ हो और हो सकता है उसके काम हो गया हो जरूर हो गया हो काफी लोगों ने क्या हो लेकिन उसका completely solution ना हुआ हो तो इस तरह की हम समस्य उसके अंदर लेते हैं तो इसके अंदर क्या होता कि सोद के दवरा उन मौलिक परसनों के उत्तर देने का प्रयास किया जाता है जिनका उत्तर अभी तक उपलब्द नहीं हो उसका है यानि कि वही बात होगी यानि कि हम इसके अंदर ऐसी समस्या लेते हैं जिसका भी तक solution ना हुआ हो और सोद के अंदर क्या होता है दोस्तों इसके अंदर जैसे मानवे ग्यान में ब्रिध्धी होती है यानि कि हमारी जो knowledge है वो increase होती है और अगर इसे हम English के अंदर देखें तो दोस्तों जैसे research research का बनता है re plus search यानि कि कि किसी तथे के वारे में हमें बार बार खोजना उसकी जो समस्या है उससे related तथे को इकत्रित करना और उससे जो result निकलता है उसके अधार पे हमें देखना कि हमारा समाधान हुआ है या नहीं हुआ है और और भी इसके अंदर काफी तरह की बाते आती है जो हमें पता होना चाहिए जैसे कि यह है दोस्तों कि अनुसंधान यानि कि research के अंदर नवीन तथ्यों की खोज की जाती है यानि कि नहीं नहीं चीजे खोजी जाती है और इसके अंदर जो हमारा पुराना जो ग्यान है उसको increase किया जाता है और यह जो चीज है दोस्तों यह question paper में आती है कि अनुसंधान के अंदर क्या किया जाता है तो वो option दे देंगे कि नविन तत्यों की खोज करना और और भी 4-5 तरह के option देंगे और उन में से हमें multiple question select करने होंगे तो यह चोटी-चोटी चीजे जो हमें पता होना चाहिए और और भी हम इसके अंदर चीजे करेंगे जो इसकी विसेस्ता है वो करेंगे तो इसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा अब देखिए अब हम बात करते है अनुसंधान की विसेस्ता ही क्या होती है दोस्तो इसमें से काफी बार question आता है विसेस्ता हो में से तो यह हमें करना जरूरी है तो थोड़ा सा एकवर ज्ञान से देख लेना कि अनुसंधान की जो प्रकिरिया होती है वो एक विज्ञानिक तरीके से होती है systematic ढंग से और सुनियोजित तरीके से वो की जाती है ऐसे नहीं है कि research मन में आया उसी तरीके से कर लिया और वो विज्ञानिक नहीं है नहीं वो विज्ञानिक होनी चाहिए systematic होनी चाहिए और वयवस्थित तरीके से होनी चाहिए उसके बाद में जैसे ये चीज हमारी आगे कि नवीन ग्यान के अंदर वृधि की जाती है कि हमारा जो ग्यान उसके अंदर increasement किया जाता है उसके बाद में जैसे हमारी जो सोध है दोस्तों वो विश्वसनिय होनी चाहिए उस पे लोग विश्वास करें इस तरह की हमारी सोध होनी चाहिए और और सोध के अंदर क्या होता कि जैसे गुणातमक और परिनातमक परदतों की व्याख्या की जाती है यानि कि इसके अंदर क्या होता है कि हम जैसे गुणातमक और परिनातमक जो चीज़े होते हैं उनकी हम व्याख्या करते हैं गुणातमक का अगर मैं बात करूँ तो जैसे कि वो एक example लेते हैं जैसे कि हमारे देश के अंदर जो लड़कियां हैं उनको मारा जा रहा है कोक के अंदर मारा जा रहा है तो उसकी लोगों की thinking क्या है तो उनका गुण क्या है लोगों का किस वज़े से वो मारे इस तरीके की जो thinking होते हैं वो भी हम include करते हैं सोध के अंदर और और क्या होता है दोस्तों और भी हम इसके अंदर देख लेते काफी सारी चीजी आते और एक चीज और मैं आपको बता दूँ दोस्तों की हम थोरी चाहे कितनी भी पढ़ ले जब तक हम question नहीं करेंगे तब तक हमारे जो concept है वो अच्छे से clear नहीं होंगे अब वही बात आती है दोस्तों अगर हम किसी को बारवार रोटी पोना सिखाए वही रोटी इस तरीके से बनाई जाती है तो वो रोटी बनाना नहीं सीखेगा जब तक वो उसको practically करके नहीं देखेगा तो इसलिए मैं कह रहा हूं की बारवार कहता हूं की old paper हमारे लिए करना जरूरी है तो अभी हम इसके evening को mock test करेंगे तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा उसमें हम explain करके बातते करेंगे और आगे अतर दोस्तों हमारा सोध की विधिया यानि की अनुसंधान की विधिया type of research अब देखे दोस्तों इसके अंदर confusion क्या होता है कि एक त उसे दो तरह के होती है एक होती है दोस्तों हमारी fundamental research यानि किसे मूल भूत अनुसंधान या basic अनुसंधान भी कहते हैं इसे कई तरके से पुकारा जाता है तो इसके बारे में हमें पता होना चाहिए और एक चीज इसके अंदर ये कि दोस्तों जब भी आप exam करो तो अगर को क्या होता है इसके अंदर हम किसी विज्यानिक नियम का उत्पादन करते है विज्यानिक नियम बनाते है अब देखिए इसे हम एक example के थ्रू समझे तो जैसे न्यूटन ने gravitational force का सिधान्त दिया था तो वो क्या होगी हमारी fundamental research होगी basic अनुसंधान होगी यानिकि इसके अंद कि ये दोनों किस तरीके से related है जो चीजे हमने मूल भूत अनुसंधान में यानिकि जो नियम कानुन और जो थ्योरी हमने बनाई वो इसके अंदर applied करेंगे यानिकि प्रयोग कर करके देखेंगे अब वही example आता है जैसे Newton ने gravitational force बना दिया उसकी theory दे दी और अब हम उसको ज में से दोस्तों question आते हैं applied research में से इसको थोड़ा सा अप ध्यान से देख लेना और इसके हम question करेंगे तो आप अच्छे से समझ जाओगे और आगे आता है दोस्तों हमारा और भी काफी तरह की research है जैसे अब बात करते हैं जैसे कि quantitative or qualitative research यानि कि मात्रातमक और गुनातमक के अंदर हम मात्रा की बात करते हैं quantity की बात करते हैं और गुनातमक सोद में उसके गुनों की बात करते हैं जैसे कि मैंने पहले example दिया था कि हमारे देश के अंदर लड़किया मर रही है अगर उनकी counting की बात करे वही किस राज्य में कितनी मर रही है और गाउं लेवल पे हर लेवल पे वो देखे तो वो क्या होगी यानि कि उनकी counting करे तो वो होगी हमारी मात्रातमक सोद यानि कि quantitative सोद होगी और अगर हम उसके विचार देखे वी क्यों लड़किया मर रही है उसके पीछे reason क्या है लोगों की thinking क्या है तो वो क्या होगी हमारी qualitative यानि कि गुनातमक research सर्च होगी इसके अंदर यह डिफरेंस है और अगली रिशर्च आती है दोस्तों हमारी वरणात्म कनुसंधन जैसे की नाम से पता चल रहा है कि इसके अंदर हम किसी समस्या का अच्छे से वरणन करते हैं और तब जाके हम उसका समाधन खोजने का परियास करते हैं उसके अच्छे से खोजने का परियास करते हैं की रियल में यह समस्या है क्या यानिकी इस तरह की समस्या जिसको अभी तक परवासित नहीं किया गया है यानि कि जिसका हमें अच्छे से नहीं पता चला है कि यह समस्या क्या है तो इस तरह की जो खोज की जाते हैं उसे हम खोज पुरुण सोध कहते हैं और उसके बाद आता है दोस्तों प्रयोगात्मक सोध यानि कि एक्सपेरिमेंटल सोध इसके अंदर हम एक्सपेरिमेंट करकर के देखते हैं कि क्या चीज करने से क्या हो रहा है जैसे कि विज्ञानिक होते हैं वो एक्सपेरिमेंट वगरा करते रहते हैं दोस्तों हमारी अगली रिसर्च आती है deductive तथा inductive research, इसके अंदर निगमन तथा आगमन विधी हम कहते हैं देखें निगमन विधी के अंदर क्या होता है? पहले हमें नियम बता दिया जाता है, उसके बाद हम उधारनों के दवारा उस समस्या को समझने की कोशिश करते हैं, उसका समाधाद खोजने की कोशिश करते ह और इस विधी में जो सिधांत और प्रिवासा है वो हमें पहले ही बता दी जाती है बाद में उस सिधांत का प्रियोग बताया जाता है ये चीज हमें समझना जुरूरी है दोस्तों छोटी छोटी चीज है यही से हमारे कोश्चन आते हैं और एक और चीज इसके अंदर जो important है दोस्तो निगमन विधी के अंदर जो निगमन विधी है वो समान्य से विशेश की ओर चलती है और इसमें से काफी बार question आ चुके हैं जो हमारे पुराने मिम्रा उनको पता होगा तो आप भी अच्छे से ध्यान में रख लेना और आगे ह गटनाव को हमें पहले जिकर किया जाता है उसके बाद में हम समान्य नियमों और सिधान्तों का निर्मान करते हैं और इस विधी में हम ज्यात से अज्यात की ओर चलते हैं विशिष्ट से समान्य की ओर मुर्द से एमुर्द की ओर चलते हैं तो ये चीज़े दोस्तो छोटी आते हैं वेचारिक यानि कि conceptual यानि कि कि किसी विचार के उपर किसी थोरी के बारे में जो research करते हैं मुझे हम वेचारिक सोद कहते हैं उसके बाद आता है दोस्तों अनुभाविक सोद empirical इसके अंदर observation और data के अधार पर जो अनुभाव हमने प्राप्त किये हैं उसके अनुसार जो सोद की जाती है उसे हम empirical research कहते हैं और उसके बाद आता है दोस्तों एतिहासिक सोद अब ये देखी एतिहासिक सोद में क्या होता है इसका संबंद भूत काल से होता है यानि कि जो जो चीज बीत चुकी है उसके बारे हम research करें तो उसके हम क्या कहते है historical research या एतिहासिक सो कि पूछे गई थे तो इसे समझना जरूरी है देख Ini इसके अंदर क्या हुता कि कि समस्या का जल्दी समाधान पाने के लिए जो रिसर्च कि जाते हुँशें हम क्या कहते हैं कि जो पाते हैं कि जब हम question करेंगे तो भी हम इसको अच्छे से समझेंगे अगली सोध आती है दोस्तो हमारी visualization आतमक सोध यानि की analytical सोध इसके अंदर हम क्या करते है दोस्तो जो हमारे पास सूचना होती है उनका अध्यन करते है हम यानि की उनको analysis करके देखते की क्या है क्या नहीं है और उसके बाद आते है दोस्तो हमारी सिधानतिक यानि की theoretical सोध इसके अंदर हम क्या करते है जो हमारे पास सिधानत वगरा है उसको लेकर हम सोध करते हैं दोस्तो हमारी अगली research आते है निदानिक सोध यानि की डाइगनोस्टिक या clinical research है इसके अंदर क्या होता है दोस्तो एक समस्या से related सभी तत्वों के वारे में हम बात करते हैं उससे related जितनी भी बाते होते हैं उस पे हम देखते हैं कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता जैसे कि इसे हम एक example के रूप में देखे दोस्तों कि जैसे कोई संस्था है या कोई गाउं उसके अंदर बिमारी फैल गई तो हम क्या देखेंगे कि उस गाउं में बिमारी है वह क्यों फैलिये उसका वातावरण कैसा है और वहां पे जो अस्पताल है वह कैसे वहां के जो लोग है वो किस तरीके से रहते यानि कि अच्छे तरीके से रहते या गंदे तरीके से रहते यानि कि जो विमारी फैली है उसके क्या क्या रीजन हो सकते हैं उसको पूरे तरीके से हम देखते हैं इसी तरीके से क्या होता है किसी समस्या से समस्या को हम लेते हैं और उससे related सारी चीजों को हम देखने का प्रयास करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं निदानिक सोद कहते हैं दोस्तो हमारी अगली सोद आती है एक्स पोश्ट फैक्टो रिसर्च यानि कि इसे हम हिंदे में कहते हैं कार्योत्तर अनुसंधान या पस्चोन मुखी अनुसंधान कहते हैं और यह जो रिसर्च है दोस्तों यह हमारी ने बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि इसमें से काफी कोशन आते हैं और देखे कि इसे थोड़ा सिंपली में समझने की कोशिस करते हैं कि हमारे किसी सहर के अंदर बाड आगी यानि कि सुनामी आगी ठीक है सुनामी आने से क्या-क्या उसके जन्जीवन पर प्रभाव हुआ कितने लोग मर गए और कितने लोग बिमार हो गए क्या कुछ हुआ वो हम प्रभा नहीं कि इसके इंदर क्या होता है सवतंतर चर का आश्रित चर पर पढ़ने वाले प्रभाव के में जानते हैं यानि कि एक चीज बिलकुल फरी है उसे हम चेंज नहीं कर सकते जैसे सुनामी मैंने बताया सुनामी को हम रोक नहीं सकते वो आएगी तो आएगी और उसके बाद में जो effect पड़ेगा यानि कि dependent variable जो बिमारी विगरा होगी वो किस तरीके से हुई अब जो बिमारी है देखी बिमारी को हम control कर सकते हैं तो बिमारी जो है वो हमारी dependent variable है और जो सुनामी है हमारी वो independent variable है तो ये थोड़ा सा समझने की जरूरत है और दोस्तों अगर आपको ये समझ में ना आए तो आप हमें comment box के जरीए पूछ सकते हैं मैं आपके सभी सवालों का जवाब देने की कोशिस करूँगा हो सकता है वीडियो में कई चीजे समझ में ना आए तो आप मेरे को बता देना मैं आपके सभी सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा और ज़्यादा हमें तब समझ में आएगा जब हम कोश्चन करेंगे तो उसमें हमें लाइव देखने को मिलेगा कि किस किस तरह से कोश्चन पूछे जाते तब हमें ये चीजें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी और आगे हम बात करते हैं दोस्तों कि लोगनी ट्यूडिनल रिसर्च इसके अंदर क्या होता है दोस्तों कि जो चीज पहले से चली हुई आ रही है यानि कि interval of time की बात करते हैं इसके अंदर मानके चलते हैं कि जैसे 50 सालों से कोई चीज चली हुई आ रही है तो उसके हर 5 साल में क्या क्या बदलाव हुए है तो वो चीज हम जानने की कोशिश करते हैं हम मोबाइल का example लेते हैं कि आदस से 10 साल पहले कैसे था उसे 10 साल पहले कैसे था यानि कि 50 साल का हम डेटा ले और उसमें देखें कि मोबाइल में किस तरीके से परिवर्तन आया है तो उसे हम कहTें longitudinal research कहते हैं और उसके बाद आता है दोस्तो कारण प्रभाव यानि कि casual research इस तरह की research में हम किसी एक सर के कारण दूसरे चर पर पढ़ने वाले प्रभाव के वारे में जानते हैं यानि कि इसके अंदर क्या होता है कि एक दूसरी चीज़ पर क्या प्रभाव पढ़ रहा है उसके अंदर हम देखते हैं दोस्तो अगली research आते हैं हमारे पास sense research इसके अंदर क्या होता है दोस्तो इसके अंदर हम जो जनसंख्या लेते हैं उसमें हर एक व्यक्ति से मिलते हैं इसमें संपूर्ण जनसंख्या की गणना की जाती है इसमें sampling का प्रयोग नहीं किया जाता और इसमें हम हर एक व्यक्ति से मिलते हैं और normally क्या होता है दोस्तो हम जब research करते हैं तो जैसे दस लोगों में से हमने किसी एक व्यक्ति को चुन लिया यानि कि वो एक sample के तोर पर हम व्यक्ति लेते हैं लेकिन इसके अंदर क्या होता है कि हम हर एक व्यक्ति से जाजा के मिलते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं sense research कहते हैं जैसे कि हमारी जनगना होती है तो दोस्तो ये हमारी type of research थे मेर में जो type थे लग भग मैंने सभी करवा दिये हैं और मैंने कोशिस किया है कि कम से कम टाइम में आपको ज्यादा से ज्यादा अच्छी जानकर विदेश कूँ और फिर भी दोस्तो अगर आपको किसी तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल को अगर आपने अभीतक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का वटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तों